नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि BPSC शिक्षक भर्ती 2023 में स्पेशल प्राइमरी शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए डॉक्यूमेंट को फिर से अपलोड करने का एक मौका मिला है। किस तरह के त्रुटि हुआ है डॉक्यूमेंट में तो आप डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हैं, और किस तरह के त्रुटि है तब आप Document Upload नहीं कर सकते हैं। Document Upload करने से पहले आपको राजपत्रित पदाधिकारी से अटेस्टेड करवाना है, तो आप अपने मोबाइल से किस तरह से डॉक्यूमेंट को देख सकते हैं। जब आपने फॉर्म फिलअप करते समय Document Upload किया था तो उसको देखना अति आवश्यक है, क्योंकि अपलोड क्या हुआ है ये आप जब देखेंगे तब वही पता चलेगा। अगर किसी प्रकार का गलती है तो आप राजपत्रित पदाधिकारी से उस डॉक्यूमेंट के टू कॉपी को अटेस्टेड करवा करके और अपलोड कर सकते हैं। पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। Document Upload करने के संबंध में पूरी जानकारी, कौन सा वेबसाइट है, आप खुद अपने मोबाइल से देखिए अपने डॉक्यूमेंट को, किसी को कहिए मत, आप शिक्षक बनने वाले हैं, ठीक है। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में हम देने वाले हैं। आप लोगों के कमेंट का ये जवाब है और मैं आप लोग का कमेंट का जवाब देने का प्रयास करता हूं हमेशा, इसीलिए कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, कमेंट आप कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। लेकिन दोस्तों सबसे पहले मैं आपको कहना चाहता हूं कि वीडियो अच्छा लगे या ना लगे अच्छा, आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और अच्छा लगेगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि डॉक्यूमेंट देखने का वेबसाइट। अगर आप किसी से कहते हो ना कि हमारा देख लीजिए तो डॉक्यूमेंट सही है या नहीं है, तो ये आप गलत कर रहे हो। आपके पास मोबाइल है, जिस मोबाइल से आप देख रहे हो वीडियो, उस मोबाइल से आप खुद डॉक्यूमेंट को देख सकते हो, क्योंकि आप शिक्षक बनने वाले हो। आगे ट्रेनिंग में जाइएगा तो आजकल ट्रेनिंग जो है ना, ट्रेनिंग IT पे ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे। आपका जो है ना वहाँ पे ट्रेनिंग भी, ट्रेनिंग में भी आपसे पीडीएफ बनाने को कहा जाएगा, पीडीएफ बना करके जो है आप प्रस्तुतिकरण करेंगे। तो ये सबसे डरिए मत, आप खुद देखिए और खुद हो सकता है तो सुधार कीजिए, समझे। तो आज हम इस वीडियो में दिखाने वाले हैं आपको कि किस तरह से आप खुद देखेंगे, ठीक है। Online B P S C dot Bihar dot G O V dot in, ये क्या है, वेबसाइट है। अपने मोबाइल खोलिए, क्रोम खोलिए या कोई ब्राउज़र खोलिए, गूगल पे डायरेक्ट सर्च कीजिए online B P S C dot Bihar dot G O V dot in, समझे। ये अगर आप डालते हैं तो किस तरह से देखिए आपको बगल में नज़र आएगा, आपको बगल में नज़र आएगा। अभी हम करके दिखाते हैं, देखिए पहले आप डॉक्यूमेंट को देख लीजिए, आपका सही डॉक्यूमेंट है या नहीं है, उसके बाद ही त्रुटिपूर्ण डॉक्यूमेंट को सुधार कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो यहाँ नज़र आ रहा होगा। सबसे पहले ये जो वेबसाइट जब आप लोग डालेंगे गूगल पे, कोई भी क्रोम ब्राउज़र हो या आपका मोबाइल के ब्राउज़र हो, उसमें गूगल में जाइएगा, ये जैसे ही डालिएगा, जैसे कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, तो इस तरह का इंटरफेस आएगा लॉगिन करने का। तो सबसे पहले यूज़र नेम, उसके बाद पासवर्ड, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे कैप्चा कोड है वो भी डालिएगा। अब यूज़र नेम पासवर्ड कहाँ से आएगा? जब आप फॉर्म भरे थे तो आपको एक पीडीएफ जो है प्रिंट करके मिला था, फॉर्म वाला जो आप भरे थे, उसी में जो है लिखा हुआ रहेगा यूज़र आईडी और पासवर्ड। तो ये डालिएगा, यहाँ पे कैप्चा कोड डालकर आप लॉगिन कीजिएगा। तो लॉगिन कीजिएगा तो इस तरह के देखिए, इस तरह का जो है इंटरफेस आएगा, ठीक है। नीचे पीला वाला में देखिएगा एक प्रिंट डॉक्यूमेंट एप्लीकेशन का आएगा, प्रिंट एप्लीकेशन, और दूसरा है कि download upload document, download upload document. आपने जो डाउनलोड किया है, अपलोड किया है डॉक्यूमेंट, उसका डाउनलोड करने का ऑप्शन, तो उस पर जाइएगा। उस पर जाइएगा तो देखिए इस तरह का इंटरफेस आएगा। सात तरह के डॉक्यूमेंट जो है आपके सामने नज़र आएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं। यहाँ पे देखिए बगल में ये फ़ोटो वाला जो है आपका चित्र आएगा। जिस फोटो पे क्लिक कीजिएगा ना, वो फोटो अपने आप जो है डाउनलोड होकर के ओपन हो जाएगा। देखिए तो इस तरह के देखिए सात तरह के डॉक्यूमेंट, कौन कौन डॉक्यूमेंट है, लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट देखिए। पहला आधार, पैन या जो भी आप दिए हैं पहचान के रूप में, वो ये वाला पहला नंबर में है। और उसका जब दाएं साइड में देखिएगा एक फ़ोटो टाइप का, पीडीएफ टाइप का, फोटो नहीं पीडीएफ टाइप का होगा, उस पर जब टच कीजिएगा तो वे अपने आप डाउनलोड हो जाएगा। आप देख लीजिए ना कि इस लिस्ट वाला में मेरा कौन सा डॉक्यूमेंट है। लेकिन वहाँ पे पीडीएफ पे जब टच कीजिएगा तो ध्यान दीजिएगा कि हम किसको टच कर रहे हैं, नंबर वन को कर रहे हैं कि टू को कर रहे हैं, तभी तो आपको पता चलेगा ना कि नंबर वन में आधार कार्ड है, तो आधार कार्ड वाला में आपका आधार है या नहीं ये पता चलना चाहिए। दो नंबर में क्या है, दो नंबर में क्या है, रिजर्वेशन कैटेगरी। अगर आप रिजर्वेशन में आते हैं, बिहार के अभ्यर्थी हैं, तो आपने एनसीएल डाला होगा, ईडब्ल्यूएस डाला होगा, एससी एसटी सर्टिफिकेट डाला होगा, तो वे होना चाहिए दो नंबर में। फिर से जा कर के देखिएगा, दो नंबर वाले पीडीएफ पे जा कर के क्लिक कीजिएगा, है ना। उसके बाद देखिए तीसरे नंबर पे है, उसी तरह से सबको चेक कर लीजिएगा, सातों डॉक्यूमेंट को, और सातों में जो आप यहाँ लिखा हुआ है वही आपका डॉक्यूमेंट होना चाहिए सातों में, ठीक। ये तो चेक करने का तरीका हो गया। चेक करने का तरीका मैंने आपको बता दिया, किसी से पूछना उछना नहीं है, आप खुद चेक कर लीजिए जिस तरह से मैंने बताया है, ठीक है। अब चलते हैं किस तरह के गलती रहेगा, तो अब जो है आप अपलोड करेंगे डॉक्यूमेंट। आपका नोटिस जो निकला था, नोटिस निकला था ना, तो उसमें त्रुटिपूर्ण और अपठनीय दो चीज़ का मेंशन है बस। अगर किस प्रकार की गलती है तो अपलोड कर सकते हैं, तो त्रुटिपूर्ण और अपठनीय। त्रुटिपूर्ण का अर्थ क्या हुआ?
अगर आपके डॉक्यूमेंट में स्पेलिंग मिस्टेक है या किसी तरह का मिस्टेक है, वे त्रुटिपूर्ण में यहाँ पे नहीं आएगा। त्रुटिपूर्ण में अपलोड करते समय त्रुटिपूर्ण मतलब आधार कार्ड वाला में अगर मान लिया जाए कि एनसीएल डाल दिए, या एनसीएल वाला में आप सीटेट का सर्टिफिकेट डाल दिए, या कोई और डॉक्यूमेंट जिसको अपलोड करना था उसके जगह पे दूसरा Document upload हो गया है, तो ये त्रुटिपूर्ण माना जाएगा। ठीक है, आपके डॉक्यूमेंट में कोई गलती है उसे त्रुटिपूर्ण अभी नहीं कहा जा रहा है, अपलोड करते समय जो त्रुटि हो गई है डॉक्यूमेंट में, तो इस तरह के त्रुटिपूर्ण डॉक्यूमेंट को क्या आपको करना है कि राजपत्रित पदाधिकारी से क्या करना है, सबसे पहले अटेस्टेड करवा लेना है। तो अटेस्टेड करवाने के बाद और उनका जिन अधिकारी से आप करवाइएगा उनका नाम, पद का नाम, पद स्थापन, स्थापन का स्थान, संपर्क संख्या ये लिखा हुआ होना चाहिए वहाँ पे। ठीक है, उसके बाद उसको अपलोड कर दिया। बहुत से लोग कह रहे थे कि ओरिजिनल पे करवाना है, नहीं, ओरिजिनल पे नहीं करवाना है, आपको एक साफ़ सुथरा फोटो स्टेट करवाना है, उस पर करवाना है। और जब भी आप अटेस्टेड करवाने जाएंगे तो आप अपना ओरिजिनल लेकर के जाएंगे तभी आपका अटेस्टेड होगा, नहीं तो नहीं करेंगे। ठीक है, इतना ध्यान दीजिएगा। तो ये कर लेंगे। अपठनीय का मतलब क्या है जी? अपठनीय का मतलब ये है कि डॉक्यूमेंट हमने अपलोड किया है वो भाई पढ़ने योग्य नहीं है, ब्लर है, समझ में नहीं आ रहा है कि क्या लिखा हुआ है। बहुत सारे साइबर वाले ये गलती किए हैं, अ, अ, उसका साइज छोटा करने के चक्कर में ज़्यादा छोटा कर दिए तो पता नहीं चल रहा है, है ना। तो इस तरह के जो है अपठनीय है, पढ़ने योग्य नहीं है, तो उसको भी आप फिर से इस तरह से कर सकते हैं, अटेस्टेड करवा करके अपलोड कर सकते हैं। अपलोड करने का तिथि कब है? तिथि इसमें तो नहीं लिखे, लेकिन 21 सितंबर से 25 सितंबर तक है। 21 सितंबर से 25 सितंबर तक है। ठीक है, तो ये समझ गए होंगे। अब आपके माइंड में ये आ रहा होगा कि हमको जो सर्टिफिकेट में है या किसी भी तरह का जो Document upload किए हैं उसमें नाम के स्पेलिंग में कोई गलती है, पिताजी के नाम में कोई स्पेलिंग में गलती है, माताजी के नाम के कोई स्पेलिंग में गलती है, या तो आपके नाम के स्पेलिंग में कोई गलती है, तब क्या करें? अभी करवाना नहीं, वो भी आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय करवा करके ले जाना है। और क्या करवाना है आपको? एफिडेविट करवा करके ले जाना है। आप तो जानते हैं कि कोर्ट में आपका जो नज़दीकी कोर्ट है वहाँ पे जा कर के और फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट से एफिडेविट होता है, तो आप अपने नज़दीक के कोर्ट में जा कर के एक शपथ पत्र बनवाना पड़ता है। शपथ पत्र बनवा करके आप जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ले जा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि किस तरह के डॉक्यूमेंट जो है फिर से आप अपलोड कर सकते हैं और किस तरह की गलती रहेगा तो कब उसका समाधान होगा। ठीक है, तो यही जानकारी था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। और किसी भी तरह का अगर क्वेश्चन है, सवाल है तो, तो कमेंट कीजिएगा, हम आप के कमेंट का जवाब देने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। और जो भी वीडियो होगा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होगा।